शहर में नकली नोट बनाकर चलाने वाले छह आरोपियों को शहर के गणेशपेठ पुलिस ने ट्रैप लगाकर गिरफ्तार किया, जिससे शहर में नकली नोट को लेकर खलबली मची हुई है। एक तरफ नोटबंदी के कारण शहर के लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था, तो वहीं शहर में कुछ ऐसे शातिर आरोपी है जो नकली नोट बनाकर धड़ल्ले से बाजारों में चलाते थे। इस बात की भनक लगते ही गणेशपेठ पुलिस ने ट्रैप लगाकर nagpur में नकली नोटों की सप्लाई करने वाले आरोपी जावेद और उसके पांच साथियों को गिरफ्तार किया। अवैध फेक इंडियन करेंसी नोटों की सबसे पहले छपाई कराकर बाद में ट्रांसपोर्टेशन कराकर अपनी शातिर दिमाग से ये छह आरोपी नकली नोटों की सप्लाई भी करते थे। गणेशपेठ पुलिस ने आरोपियों से सौ रुपए के नकली नोटों के दस हजार के बंडल बरामद किए। इस कार्रवाई के बारे में डी सी पी लोहित मतानी इन्होंने जानकारी दी।
अठारह मार्च दो हज़ार इक्कीस को रात दस बजे के आसपास गणेशपेठ पुलिस स्टेशन की टीम ने अवैध फेक इंडियन करेंसी नोट्स बनाने वाली एक गैंग को पकड़ा है, ट्रैप लगाकर पकड़ा है। इसमें अब तक छह आरोपी अटक हुए हैं। इसमें से कुछ आरोपी हैं जो नोट की छपाई करते थे, कुछ ऐसे हैं जो नोट का ट्रांसपोर्टेशन करते थे और कुछ ऐसे हैं जो nagpur में नोट का सप्लाई करते थे। इनका जो जो आदमी nagpur में नोट सप्लाई करता था, जिसका नाम जावेद हुसैन है, वह और आरोपी क्रमांक दो जो शेख समीर है, ये दोनों कार एसेसरीज का काम करते थे और पुरानी कारों के बदले पुरानी कारों को खरीदना बेचने का काम करते थे। इसके अलावा जो जावेद आरोपी है उस पर अवैध दारू चंद्रपुर वर्धा में पहुंचाने के भी पुराने गुने दाखिल हैं। इस प्रकार से ये लोग अवैध दारू सप्लाई करते थे और अमरावती में जो लोग अवैध दारू सप्लाई करते थे उससे इन लोगों का आपस में कांटेक्ट हुआ है। अभी तक हमने इनसे दस हज़ार रुपये की फेक इंडियन करेंसी नोट्स जब्त किए हैं, लेकिन इन्होंने अभी तक कितनी करेंसी छापी है इतिहास में वो अभी तपास चालू है।
सर, ये जो गिरोह है इसमें और भी हो, आरोपी हो सकते हैं क्या, क्या कहेंगे?
हम लोग ये तपास कर रहे हैं कि इसमें और भी आरोपी हो सकते हैं क्या, लेकिन अभी ये लोग जिस मशीन का इस्तेमाल करके फेक इंडियन करेंसी नोट्स बनाते थे वो हमने जब्त कर ली है और वो नेटवर्क जो है, जो हम लोग सोच रहे थे कि और भी दूसरे ज़िलों तक जाएगा, लेकिन वो अमरावती में प्रिंटिंग चालू थी, तो इसमें अगर और भी आरोपी होते होंगे तो उसको हम लोग तपास चालू है।
एक तरफ corona महामारी से संघर्ष कर रहे शहरवासियों को अब चलन में आए नकली नोटों से भी सतर्क रहना है। दर्शकों, यदि आपके पास भी नकली सौ की नोट आए तो वह नजदीकी पुलिस थाने में इसकी जानकारी दे ताकि नकली नोट चलन में न आए। बीसीएन न्यूज़ के लिए माइकल रामपुरे के साथ संजय मेरे की report, B C N news Nagpur.